अब अब इस आप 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 से हो आप सबहें हो गाइस आप सबी बहुत जादा बड़िया होंगे और आज की विडियो का टाइटल है एक यहूदी का इश्क मुस्तफा और अजीव मौत वह यहूदी कुछ अलगी लग रही है मुस्तफा के साथ उनका इश्क है और अजीव मौत शियुटी मौत जाएब जाएब तो इसलिए आप मौत की अप सुन्ति हो बहूदी की जाएब जाएगा एक यहूदी बच्छा तो इसे विए गएख उन एक मुसलिम बच्छा एक मरतबा उसे मदीनतु नम्वरा मेंे तो इ आखा की जिएश्क को चेराय वाजिया हमाए कमाने के उदेश गर में का solidarity आखा उन हिंका को यचद करता माबाब का एक लोता वेता था एक ही बेटा था यहूदी थे माबाप उसके खुद भी यहूदी था एक मर्कबा आका के हुसन को देख लिया उसका सोदा हो गया बादार मुस्तफा में आका का दिवाना हो गया आका का आशिक हो गया माबाप को बताया नहीं माबाप को इत्तिला नहीं दी कि मैं हुदूर का आशिक हो गया हूँ, हुदूर से महथद करता हूँ, चुपके चुपके घर से छुपकर किसी बहाने कभी बक्रियां चिराने के बहाने मदीनतलमुनवरा में आका के हुसं को तराश किया करता कभी मस्जद लबु शरीफ के दरWाजे से चुपके चुपके आका का हजी चहरा देख लिया करता था आका के हुसन को देखता आका की अजमतू के तराने अलापता एक वक्त गुजर गया एक मुद्द बीट गई आका का दिदार नहीं हुआ कमनाए दिदार मुस्तफा नी बिमार हो गया, बिमार इश्क मुस्तफा हो गया, इस कदर बिमार हुआ, कि बिस्तर अलालत को अपना बिचोना बना लिया, वो बिस्तर पर आ गया, माबाप हरेश, परेशान है, हैरान है, इसे क्या हुआ, अचानक इसे क्या हो गया, बेशुमा यहांट नí हांट कहरा है यह जखमें एबा है यह सब को नहीं मिलता कोशच नकरे कोई इस जखम को सीने की माँ बाप परेशान मिश्तेदार परेशानła अचीजों अ पर्शान इसे क्या हो गया चैनल कैसेods बेमार हो गया बिमारी शिद्थ पकड़ गया इस कदर बेमार हुआ ऐसा बेमार हुआ जो उसकी जिन्दगी के आखरी शाम थी अब आवाद उसकी बहूत कमजोर हो चुकी थी बहुत पस्त हो चुकी थी चाहता था किसी तरह मदिने मेरे वाले का दिदार करना यहूती है अभी तक इमान नहीं लाया आका का दिदार करना चाहता है बड़ी मुश्किल से आवाज बुलंद करता है है मेरे वालिदे महतरम मेरी एक तमन्ना है मेरी एक आर्जु है मेरी एक खाइश है आप पूरी कर देंगे ना वालिद ने कहा है मेरे लखते जिगर, है मेरे याँखों के तारे, तू मेरे दिल का सहारा है, तू तो इस दुनिया से आज जा रहा है, मौालिज, अतिबबा, डाक्टर्स ने जवाद दे दिया है, तेरे बचने का कोई इमकान नहीं है, तेरी खायश कैसे पूरी नहीं करूंगा, कहा मेरे वालिदे महतरम, मरने वाले की खायश तो दुश्मन भी तूरी करते हैं, आप नराज तो नहीं होगे न, कहा नराज नहीं होता, तू बता क्या चाहता है, कहा, अपने दिल आमना के लाल को दे चुका हूँ, में महम्मद यर्दी का आशिक हो चुका हूँ, उनके इश् अलिम तू क्या कह रहा है, दुनिया से जा रहा है, अपना दीन भूल चुका है, क्या कह रहा है, कहा है वालिदे महतरम, आपने वादा किया था न, आपने कहा था, मेरी आखरी खायश पूरी करेंगे, वालिदे कहा, मैंने वादा किया था, तू मेरा इकलोता देता है, तेर काईनात के रहामत हैं, मैंकर मुसिलमान आजों के रहामत नहीं, तखनात नहीं के रहामत हैं। मेरे अका का अंताजे दिर्बराना के लिए मिरे नहीं। सहाबा घूँअ, सहाबा अटो। एक यहूदी है तर मुझसे प्यार करता है दुनिया से जा रहा है और उसके पास चलते हैं मेरे आका यहुदी बच्चे के घर में चले जाते हैं वो यहुदी बच्चा आका का इंतदार करते करते अब उसकी आँखे बंद हो चुकी थी वालिद उसके करीब खड़ा था वालिद ने कहा है मेरे लगते जिगर है म जाती हुई रूप गोया अपने माबूब का नाम सुनके लोटाई आखे खोलता है आका का चेरा देखता है आका से अर्ज करता है कहता है या रसूल आखा आपका हसी चेरा देखने का खायश मंद था आज दीदार हो गया एक तमन्ना एक आर्जू या रसूल आख मेरे पास को को योजे नहीं है कोई अबादत नहीं की मुझत की नहीं हो कुरान का कारी नहीं हो कुछ भी नहीं है वक्त आपका प्यार है या रसूलल्लह क्या मेरी निजात का इमकान भी हो मेरी निजात भी हो सकती है या रसूल आल्लह क्या मुझे भी मख़रत का पर्माना मिल सकता है आका ने रिशाद पर्माया हाँ कलिमा तोहीद पड़ मैं तेरी निजात की जमानत देता हूँ वो आका के कदमों में गिर जाता है आका के कदमों में गिर के कहता है मुसल्मनों की अमानत है हैले इसलाम की अमानत है अब इसकी तजहीज औ तक्वीन की जिम्मदारी आपकी है जब जनाज़ा त्यार किया जाता है उस आशिक का जब जनाज़ा त्यार किया जाता है उस दिवाने का हरे सुना है, कोई यहूदी था, कोई यहूदी था हुसने मुस्तफा ने उसे सहाभी बना दिया है उसने आका का दिदार किया, गोर कीजिएगा नमाज नहीं पड़ी, अबादत नहीं की, रोजा नहीं रखा जिहाद नहीं किया मेरे घोस के मुझाहदात को याद कर लीजिए मेरे बाबा की महनतू को याद कर लीजिए खाजा गरीब नवास की जित्व जहत को याद कर लीजिए खाजा पाकी बिल्ला की महनतू को याद कर लीजिए इमाम आजम अबू हनीवा की फकाहत को याद कीजिए इमाम आहमद बिन हंबल की जिद्व जहत को याद कीजिए इमाम शाफई की फकाहत को याद कीजिए इमामों की फकाहत हिम्मद जिद्व जहत मुजादू रियातू को याद कीजिए वो सब इस यहूदी का मुकाबला नहीं कर सकते जो पहले यहूदी था अब सहापी हो गया है इमान की हालत में आका का दिदार किया यह गोस आजम से भी बड़ा है यह खाजा गरीब नवास से भी बड़ा है सब देखने के लिए आए हैं दिदार करें उस सहापी का जिसने फन दोबाला और मकाम पर फाइज हो गया अचानक उसके चेहरे पर से कफन उठाया जाता है सहापा यह मंदर वेकर हैरान हो जाते हैं कि उसके चेहरे से नूर की के लिकि निकलती है आसमान की तर प्ढेट जाटी है सारे है रहान है यह सहापी जो पहले यहुदी था आका का कि बार दिया है मान लाया इसकी मैज़ेत włos करा रही है उसके के चेहरे पर लबों पर तबस्री मुझारा सबहरां हैं एक आजीब घरी मंधर शहाबा ने दिखा यापा पयोंग के पंचू के बलद चल रहे है पंचू के बल चल रहे हैं आका यह चल हैं साब आर्ज करते हैं या रसूल आल्लाहिस लिए इस की क्या हिक्मत है आका ने इर्शाद परमाया आलम-े-बाला के फरिश्टे मेरे इस आशिक को देखने के लिए इस तादाद में आए हैं इस कसर्च से आए हैं समीन पर पूर रखने की जगा नहीं है पंजू के बल चल मैं आका स middle आते हैं उस आशिक को जन्द्ट बती में ले जाते हैं खुद अपने हाथऊ मनजर देखते हैं हैं कि आका भूट इरा लगा देते हैं आका जब इसकी कबर से बाहर आते हैं तो आका के माथे पर पसीना है सहाबा आरज करते हैं या रसूल आका क्या हुआ इतना वक्त क्यों लगा आका ने फरमाया जब ये इस दुनिया से गया था मुझसे वादा लिया था मैंने वादा किया था मैंने कहा था कबर की मनजल से लेकर तो खूले जन्नत तक मैं तेरी मख्द की जमानत देता हूँ कहा ये बात सुन कर जन्नत की हूरे इतनी खुश हुई है इतनी तादाद से आई है जब इसे कबर में रखा गया तो बेतहाशा इसकी तरफ भागी हुई गई है और इसके चेहरे की बलाएं ले रही है आका ने शुबात वर्माया इसलिए देर हो गई और मेरा पसीना इसके चेहरे पर गिरा है मेरा पसीना इसके चेहरे पर गिरा है अब क्यामत तक इसका चेहरा महकता रहेगा करेंड ए सब्स्क्रकाइं और यह थंत्यूखरी आखै जोली में अगर तुक्डे . एस जांग aimed ख़ुजारे नहीव नहीं हएँ टॉत थाथ से मंगतू तब करेंब होती दी है। ने रिटल की मौत किस तरिक्ये से हुई एर दी एंड भाई जिसको मदलब पैयर हो ना सचे दिल से उसको कुछ भी चीज मिल जाती है इसलियाना कि सचे दिल से पैयार था वर मिला विला भी मलब की वह बताने लाई किनें कुछ चिदा डायक जननत में वह भी क्यामत तर कहना और कैसे वहां की जन्नत की हो रहें उसके पास भास्ती हुई आई कि नहीं जा रहा है और इतना टाइम लग गया उनको प्रफर मोमन को नहीं कहा कि मेरा अब जो पसीना है वो उसके चाहरे पर पूरी क्यामत तक उसके चाहरे पर रोशनी रहेगी तो यह था किसा और बस यह है तो हमें जरूर बता ना अम उस पे रेक्शन करें गे तो बाकित फ्लाइश विद्टेन गाई थैंक यू सो मझ वच एव वोचिंद नेक्स वीडियो में